हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज मैं बनाने जा रही हूँ लौकी के कोफ्ते। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे लौकी को छील के कद्दूकस कर लिया और उसका पानी निचोड़ा और फिर उसमें मैंने बेसन मिलाया, हरी मिर्चें काट के डाली और प्याज डाला और हल्दी, मिर्च, धनिया, नमक सब कुछ डाल के मैंने ये मिला के तैयार कर लिया है। और फिर मैंने इससे छोटे छोटे गोल गोल रोल बना लिए हैं और इनको बना के रख लिया है मैंने। देखिए कितने अच्छे से ये बन रहे हैं। मैंने इसका सारा पानी निकाल दिया था, लौकी का निचोड़ लिया था, इसलिए ये बहुत अच्छे बन रहे हैं और आप भी ऐसी। तो फ्रेंड्स, मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है और मैं अब इसमें इन सबको छोड़ दूँगी। देखिए तेल गरम हो चुका है, कितने अच्छे से गर्म हो गया है, क्योंकि तेल जब अच्छे से गर्म हो जाता है तो इसमें महक नहीं आती है और ये अच्छे से भुन जाते हैं। और हमें इनको हल्की गैस पे भूनना है, क्योंकि अगर हम तेज़ गैस पे भूनेंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और बाहर से जल जाएंगे। इसलिए हमको हल्की गैस पे भूनना है, जिससे कि बाहर से और अंदर से अच्छे से ये भुन जाएं। तो देखिए आप देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे से भुन रहे हैं। इसी तरह से मैं इन सबको भून लूँगी। और हमें एक साथ ज़्यादा नहीं लगाने हैं, जितने तेल में आए उतने लगाने हैं, ये नहीं कि ज़्यादा लगा दें और ये अच्छे से फ्राई भी नहीं हो पाए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये भुन चुके हैं, कितने अच्छे क्रंची क्रंची लग रहे हैं, देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। और मैं अब इनको निकाल लूँगी। और अब हमने यहाँ पे मसाला तैयार कर लिया है और हमारा मसाला जब भुन जाएगा तो मैं इसमें ये सारे डाल दूँगी और मसाले में अच्छे से ये मिला लूँगी। मसाले में मैंने लहसुन प्याज का पेस्ट बनाया था और अदरक का, और वही हल्दी मिर्च धनिया, ज़्यादा कुछ नहीं डाला था, बस वही रोज़ का डालना होता है। और मैंने इनको अच्छे से मिला लिया है और एक मिनट तक मैं इसको मसाले में अच्छे से मिलाऊंगी, जिससे कि ये मसाला अच्छे से इसमें मिल जाए। फिर बाद में मैं इसमें पानी लगाऊंगी। आप चाहें तो इसको ऐसे भी बना सकते हैं, अगर सूखा रखना चाहें तो आप सूखे भी बना सकते हैं और ग्रेवी वाले बनाना चाहें ग्रेवी वाले बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे तो ग्रेवी वाले बनाने हैं, इसलिए मैंने इसमें पानी लगा दिया है। और इसमें मैंने।